हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ, देख सकते हैं दोस्तों Bihar board matric inter marksheet original marksheet, यहाँ दोस्तों ओरिजिनल जो आप सभी का सर्टिफिकेट होते हैं उनकी बात कर रहा हूँ। इस दिन से डाउनलोड कर सकते हैं आप लोग, जाने कैसे मिलेगा। दसवीं और बारहवीं छात्रों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी भी आया है दोस्तों आप सभी के लिए, क्योंकि इतना पहले रिजल्ट जारी कर दिया है पूरे देश में। Bihar Board की बात कर रहा हूँ, ताकि आप सभी को जो है पहले ही आ गया है मार्कशीट, नहीं तो ये जून जुलाई में मिलता था। ये पहली बार जो है दोस्तों आप सभी को अप्रैल के लास्ट में या फिर मई के फर्स्ट वीक में मिल रहा है। ये Bihar Board के इतिहास में पहली बार ऐसा हो रहा है। देख सकते हो तो इस तरह के आप लोगों को मिलने वाला है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे दिखाता हूँ दोस्तों आप सभी को कि कैसे मिलेगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों ये ज़रूर वीडियो अपने दोस्तों में शेयर कर देना, ताकि आपका फ्रेंड्स भी जान पाए। दोस्तों इस वीडियो को लाइक करके अपना, ठीक है, इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब करके नहीं रखा है तो जल्द इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि Bihar Board के तरफ से आने वाले हर खबर आप लोगों को मिलता रहे। और एडमिशन से रिलेटेड काफ़ी अच्छे वीडियो बनाने वाला हूँ, कैसे आप लोग एडमिशन ले सकते हो ट्वेल्थ के बाद या फिर टेंथ वाले इंटर में। तो चलिए जानते हैं दोस्तों, इस वीडियो में बने रहिएगा। और अभी तक अपना रिजल्ट नहीं चेक किए हैं तो दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ पे भी आप लोग को मार्कशीट के साथ रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। तो जल्दी से डाउनलोड वो भी कर लीजिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन या कमेंट बॉक्स में लिंक दिया गया है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे चलिए पहले बता दूँ तो कुछ दोस्तों कि अगर आप लोग अपने खुद से डाउनलोड करना चाहते हैं तो मैं उनका लिंक जो है एप्लीकेशन में दे डालूंगा, वहाँ से आप लोग सिर्फ आधार कार्ड के जरिए निकाल सकते हैं। देख सकते हैं ये अभी नहीं मिलेगा, जो आपको मिल चुका है यानी वो खो जाता है तो आप लोगों को यहाँ से मिल सकेगा, यानी जो बोर्ड ऑफिस है का चक्कर लगाना नहीं पड़ेगा। हार्ड कॉपी के साथ डिजिटल रूप में मिलेगा मैट्रिक और इंटर का प्रमाण पत्र यानी सर्टिफिकेट। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, बताया जा रहा है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति छात्रों के डिजिटल लॉकर में सीधे भेज देगी प्रमाण पत्र, यानी डिजी लॉकर आप लोगों को बनाना पड़ेगा। तो मैं आप लोगों को बताऊंगा दोस्तों इस वीडियो में या फिर आगे के वीडियो में जैसे ही जारी किया जाएगा। ये आधार के जरिए मिलेगा डिजिटल प्रमाण पत्र, ठीक है। आधार कार्ड के जरिए आप लोगों को एक आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक होना जरूरी पड़ेगा, ठीक है, तभी आप डिजी लॉकर में अपना अकाउंट बना सकते हो। तो उसी का मैं लिंक दे डालूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोस्तों, जैसे ही आएगा तो आप लोग वहाँ से कर सकते हो और डाउनलोड भी करके मैं दिखाऊंगा आगे के वीडियो में। तो अभी चलिए बताऊंगा दोस्तों आप सभी को कि स्कूल में कब से मिलेगा, ठीक है। ये था, था ऑनलाइन, ऑनलाइन जब मिलेगा तो मैं आप लोगों को बता दूंगा। देखिए दोस्तों अभी जो अभी की जो बात कर रहा हूँ, अभी जो मिलने वाले हैं इंटर के प्रमाण पत्र उनतीस से मिलेंगे, ठीक है। Bihar Board ने मैट्रिक के बाद इंटरमीडिएट 2019 के अंक पत्र सहित प्रोविजनल प्रमाण पत्र और माइग्रेशन सर्टिफिकेट को सभी जिला कार्यालयों में 27 अप्रैल से भेजना शुरू करेगा, ठीक है, यानी दो तीन दिनों के बाद भेजना चालू कर देगा। चलिए यहाँ पे पूरी जानकारी, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 2019 के अंक पत्र, ठीक है, मार्कशीट हो गया, उपबंधित प्रमाण पत्र यानी सर्टिफिकेट, प्रोविजनल सर्टिफिकेट, ये प्रोविजनल प्रमाण पत्र हो, माइग्रेशन सर्टिफिकेट, ये सभी आप लोगों को मिलेगा, ठीक है। कब मिलेगा तो यहाँ पे चलिए बता दिया है कि हाई स्कूल या फिर कॉलेज में जो आप सभी का एडमिशन था वहाँ पे जाके ले सकते हैं। देखिए यहाँ पे सबका प्रमंडल वाइज दिया गया है।
अगर आपका जिस प्रमंडल में पड़ता है दोस्तों तो यहाँ पे देख सकते हैं पूर्णिया, मुंगेर, भागलपुर, ये सत्ताईस चार को वहाँ सत्ताईस अप्रैल से वहाँ पे मिल जाएगा दोस्तों इस प्रमंडल में। और आप लोगों को मिलेगा देखिए उनतीस चार दो हज़ार उन्नीस से, यानी उनतीस अप्रैल से। कोसी प्रमंडल एवं पटना प्रमंडल से में मिलेगा अट्ठाईस अप्रैल को और वो तीस अप्रैल को स्कूल में चला जाएगा। उसके बाद दरभंगा एवं तिरहुत प्रमंडल को देख सकते हैं दोस्तों, आप हमारा प्रमंडल देख सकते हो, उससे आपको कॉलेज में पता करना होगा कि मार्कशीट आया है कि नहीं। उनतीस अप्रैल को चला जाएगा, वो एक मई से बांटना चालू कर देगा। मगध प्रमंडल और सारण प्रमंडल के बारे में बात करूँ, यहाँ पे तीस चार यानी तीस अप्रैल को भेजा जाएगा और दो पाँच से वो भेजना तो मतलब आप सभी को देना स्टार्ट कर देगा, यानी दो मई से, ठीक है। बहुत से छात्रों का कमेंट आ रहा था दोस्तों कि स्क्रूटनी का रिजल्ट कब आएगा, तो नेक्स्ट वीडियो स्क्रूटनी के रिजल्ट पर ही आ रहा है कि कैसे चेक करना है, क्या नंबर बढ़ेगा आप सभी को या फिर क्या फिर रुकना चाहिए आप सभी को। इसलिए अभी फॉर्म नहीं निकाल रहा है Bihar Board इंटरमीडिएट का। टेंथ वाले इंटरमीडिएट में नाम लिखाएगा, फिर इंटरमीडिएट वाले B A B S C B com में नाम लिखाओगे तो उसका फॉर्म अभी नहीं निकाल रहा है, इसलिए नेक्स्ट वीडियो उसी पे अपलोड होगा दोस्तों इस चैनल पे। तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना। और आप लोग जो दोस्तों ऑनलाइन अपना ये चेक कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे डालूंगा दोस्तों। अभी वहाँ पे लिंक शायद नहीं मिलेगा, जहाँ पे जहाँ से रिजल्ट चेक करते हो उसी एप्लीकेशन में या फिर मॉडल पेपर सेट में मैं आप लोग को उपलब्ध करवा दूंगा, ठीक है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक जो है चेक करते रहिएगा, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आप सभी को कुछ अच्छे वीडियो लेकर।